आज हम Black forest cake बनाएँगे तो इसके लिए मैंने Chocolate cake पहले से ही बेक कर लिया है। cake की आइसिंग हमेशा स्पॉन्ज के रूम टेम्परेचर में आने के बाद ही करना चाहिए, क्योंकि अगर हम गर्म cake में आइसिंग करते हैं तो क्रीम टेम्परेचर की वजह से पिघलने लगती है। या मैंने स्पॉन्ज की ऊपर की टाइट वाली लेयर निकाल ली है, इससे cake की सोकिंग प्रोसेस आसान हो जाती है। अब हम स्पॉन्ज की तीन पार्ट में लेयरिंग कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने ब्रेड नाइफ़ का यूज़ करके cake की चारों साइड से निशान लगा लिया है और अब इस निशान के अकॉर्डिंग ही हम कटिंग कर लेंगे तो इससे बिल्कुल परफेक्ट कटिंग होगी। या मैंने सेम प्रोसेस से दूसरी लेयर भी कट कर ली है और हमारा cake तीन पार्ट्स में डिवाइड हो गया है। देखिए हमारे cake की लेयरिंग कितनी परफेक्टली हुई है और ये जो थोड़े से क्रम्स निकल गए हैं इसे मैं साफ़ कर लेती हूँ। cake की लेयरिंग के समय जितने भी थोड़े बहुत क्रम्स निकले सबको तुरंत साफ़ कर लें, नहीं तो ये cake की क्रम कोटिंग के समय या फिर आइसिंग के समय cake में फिनिशिंग नहीं आने देते। अब मैं बॉटम लेयर की सोकिंग कर लेती हूँ। तो इसके लिए मैंने पानी में चॉकलेट सॉस डाला है। चॉकलेट सॉस की जगह आप गनाश का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर नॉर्मल शुगर का भी यूज़ कर सकते हैं। बॉटम लेयर की सोकिंग के बाद अब मैं यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम स्प्रेड कर लूँगी। एक लेयर में तीन से चार table spoon whipping cream enough है, लेकिन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग क्रीम की क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर क्रीम स्प्रेड करने के बाद चॉकलेट गनाश ऐड कर रही हूँ। आप चॉकलेट गनाश की जगह चॉकलेट सॉस का भी यूज़ कर सकते हैं। गनाश मैंने दो टेबल स्पून के करीब ऐड किया है। इसकी भी क्वांटिटी अपने टेस्ट के हिसाब से आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। चॉकलेट गनाश के बाद मैंने चोको चिप्स स्प्रिंकल किया है। चोको चिप्स की जगह चॉकलेट के पीसेस भी डाल सकते हैं या फिर इस स्टेप को हम स्किप भी कर सकते हैं। अब मैंने यहाँ पे स्पॉन्ज की सेकेंड लेयर रख ली है और इसे भी मैं सोक कर लूँगी। 500 ग्राम्स के cake में 200 से 250 ml पानी डाल सकते हैं। यहाँ मैंने वाटर 200 ml लिया है और उसमें 25 ग्राम के करीब चॉकलेट सॉस डाली है। अब हमारे cake के सेकेंड लेयर की भी सोकिंग हो चुकी है और अब मैं यहाँ पे व्हिपिंग क्रीम स्प्रेड कर रही हूँ। स्पॉन्ज के टॉप में क्रीम स्प्रेड करने के साथ साथ हम साइड से भी फिनिशिंग देते जाएँगे। मिडिल लेयर की क्रम कोटिंग अच्छे से हो चुकी है। अब मैं यहाँ पे फिर से दो टेबल स्पून के करीब गनाश पोर करके स्प्रेड कर लूँगी। अब यहाँ पे मैंने गनाश भी अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। अब मैं यहाँ पे ऐड करूँगी थोड़े से चोको चिप्स या फिर चॉकलेट के पीसेस। अब बारी आती है टॉप लेयर की। तो टॉप लेयर को भी सेट करके ऊपर से रख लेंगे और इसे भी अच्छे से सोक कर लेंगे। अब हम फिर से व्हिपिंग क्रीम स्प्रेड कर लेंगे और टॉप की लेयर में हम थोड़ी ज़्यादा व्हिपिंग क्रीम डालेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे क्रम कोटिंग भी करनी है और cake को फिनिशिंग भी देनी है। अब हम पैलेट नाइफ़ का यूज़ करके क्रीम को साइड से और ऊपर से अच्छे से फैला लेंगे और cake की क्रम कोटिंग कर लेंगे। अगर पैलेट नाइफ़ का यूज़ करके साइड की फिनिशिंग अच्छे से ना आए।
तो प्लास्टिक स्क्रैपर या फिर cake लिफ्टर का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने cake लिफ्टर का यूज़ करके साइड से फिनिशिंग दे दी है। अब हमें वेव इफ़ेक्ट का cake बनाना है तो इसके लिए हमने सिलिकॉन ब्रश का यूज़ किया है और अब हम सिलिकॉन ब्रश को एक जगह रखकर ऊपर से नीचे करते जाएँगे और टर्न टेबल को घुमाते जाएँगे। साइड से हमारा बहुत ही अच्छा वेव इफ़ेक्ट आ चुका है। अब हम सेम प्रोसेस टॉप के लिए भी करते जाएँगे। टॉप से वेव इफ़ेक्ट देना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हम Black forest cake बना रहे हैं तो चॉकलेट से टॉप की लेयर ढक जाएगी। अब हम cake को चॉकलेट से कवर कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने डार्क कंपाउंड को कुछ देर के लिए फ्रिज में रखा था और इसे मैंने ग्रेटर का यूज़ करके ग्रेट कर लिया है। अब cake को चॉकलेट से चारों तरफ़ से कवर कर लेते हैं। तो हमारा cake बिल्कुल अच्छे से कवर हो चुका है। अब मैंने वन एमएम का नोज़ल लिया है। इस नोज़ल से Black forest के बिल्कुल परफेक्ट रोजेट बनकर रेडी होते हैं। देखिए कितने परफेक्ट रोजेट्स बने हैं। अब हम छोटा वाला स्टार नोज़ल का यूज़ करके साइड का बॉर्डर दे देंगे। अब हमने यहाँ पे जितने भी रोजेट्स बनाए हैं, सबके ऊपर हम एक एक चेरी रख लेंगे, जिससे कि cake और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखेगा। अब हमारा बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी Black forest cake बनकर रेडी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.